Subscribe and press the bell icon for latest update.
लहसुन और शहद का इस्तेमाल हर घर में किया जाता है और इसके फायदों में भी हम सभी वाकिफ हैं। शहद अपने एंटीबायोटिक और anti bacterial गुणों और लहसुन में alicin और fiber की मौजूदगी के कारण हमें कई तरह के पोषक तत्व प्रदान करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर इन दोनों को एक साथ मिला दिया जाए तो यह और भी फायदेमंद हो जाता है। शहद में डूबे हुए लहसुन के सेवन से आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। यह एक प्रकार का super food है जो एंटीबायोटिक की तरह काम करता है और शरीर को डिटॉक्स करके हर तरह की infection को भी खत्म करता है, साथ ही immune system को भी मजबूत करता है। अगर आप लगातार सात दिन शहद में डूबा हुआ लहसुन का सेवन करेंगे तो कुछ ही दिनों में असर दिखने लगेगा। आइए इसे बनाने की विधि और इसका सेवन करने के फायदों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं बनाने का तरीका। तो आपको बता दें कि दो तीन बड़ी लहसुन की कली लेकर उसे हल्का सा दबाकर कूट लें, फिर उसमें शुद्ध शहद मिलाएं। इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही रहने दें ताकि लहसुन में पूरा शहद समा जाए। फिर इसे सुबह खाली पेट सात दिनों तक खाएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो इसके बहुत से फायदे होते हैं। तो चलिए अब जानते हैं कि शहद में डूबा हुआ लहसुन खाने के फायदे क्या-क्या होते हैं। शहद में डूबा हुआ लहसुन भरपूर मात्रा में ऐसे तत्व पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से शरीर में गर्मी आती है, जिसके कारण आपको सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से निजात मिल जाता है। इसको खाने से सर्दी जुकाम के साथ साइनस की तकलीफ भी काफी हद तक कम हो जाती है। शहद और लहसुन को मिलाकर खाने से शरीर का वजन कम होता है, साथ ही मोटापे परेशानियों से भी छुटकारा मिलता है। इन दोनों में anti bacterial गुण होते हैं जो fungal infection को दूर करने में काम करते हैं। अगर आपको बार-बार डायरिया की समस्या हो रही है तो इस पेस्ट का सेवन काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसका सेवन करने से आपका पाचन तंत्र ठीक ढंग से काम करता है, जिसके कारण आपको पेट संबंधी किसी भी प्रकार का संक्रमण नहीं होता।
इस पेस्ट में anti inflammatory गुण होते हैं, जिसके कारण इसका सेवन करने से आपके गले में खराश और सूजन से आपको आराम मिल जाएगा। लहसुन और शहद के पेस्ट का सेवन करना आपके दिल के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। इसका सेवन करने से आपके दिल की धमनियों में जमा fat बाहर निकल आता है, जिसके कारण ब्लड सर्कुलेशन ठीक ढंग से होने लगता है, जो दिल के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इन दोनों चीज़ों को मिलाकर खाने से कोलेस्ट्रॉल कम होता है और शरीर का ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होगा, जिसके कारण आपको कभी कोई बीमारी नहीं हो पाएगी। यह एक प्राकृतिक डिटॉक्स है, जिसको खाने से शरीर के अंदर से सफाई हो जाती है, जिसके कारण आप सेहतमंद रहते हैं। इसमें मौजूद फास्फोरस से दांत मजबूत रहते हैं और यह दांतों से जुड़ी कई समस्याओं को दूर करने का काम करता है। लहसुन और शहद में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कैंसर के मरीजों के लिए बेहतर है। इससे कैंसर का खतरा कम होता है। तो देर किस बात की, बीमारियों से बचने के लिए आज ही ये पेस्ट बनाएं और रोजाना ट्राई करें, फिर इसके फायदे देखें। cureyen हेल्थ डेस्क की report.
Subscribe and press the bell icon for latest update.